साल की शुरुआत करते वक्त यही सब्जेक्ट लेना चाहिए। Who is Buddha बुद्ध कौन है? तो इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो आप सभी को मालूम है कि भगवान बुद्ध ने, सिद्धार्थ ने, सिद्धार्थ भगवान बुद्ध ने, तथागत गौतम बुद्ध ने अपने को ये बौद्ध धर्म दिया है। तो इसका जो अर्थ है वो समझना बहुत मायने रखता है। ऐसा कहते हैं धम्मपद में, योच संपन्न शिलान अपमाद विहारीन समुदया विमुताण मारो मग्गन विदोंती। भावार्थ है इसका कि जो व्यक्ति शील संपन्न होता है और अप्रमाद में रहता है और प्रज्ञावान होता है, उस व्यक्ति का मार्ग यानी मार्ग को भी नहीं मिल सकता है। यानी इसका मतलब वह व्यक्ति मृत्यु के ऊपर विजय पा सकता है। तो ऐसा ये धम्म जगत में अद्वितीय, ऐसा ये धम्म बौद्ध धम्म है। भगवान बुद्ध कहते हैं, को इम पृथ्वी यम लोकस सदेवक, को धम्मपद सुदेशिति कुशलो पुफमेव पजशित। भगवान बुद्ध कहते ऐसा कौन व्यक्ति है इस पृथ्वी पर जो पृथ्वी को जीत सकता है, यमलोक यानी मृत्यु को भी जीत सकता है और देवलोक को भी जीत सकता है, ऐसा कौन व्यक्ति है इस पृथ्वी पर? ऐसे भगवान बुद्ध ही पूछते हैं। और जो अच्छे अच्छे धम्मपद चुनकर उसका उपदेश करते हैं, ऐसा कौन व्यक्ति है? तो भगवान बुद्ध ही उसका जवाब देते हैं, वो कहते हैं भगवान बुद्ध के शिष्य है कि जो यानी मृत्यु के ऊपर विजय पा सकते हैं, देवलोक के ऊपर विजय पा सकते हैं और इस पृथ्वी पर, पृथ्वी यानी पृथ्वी पर विजय पा सकते हैं, तो वो भगवान बुद्ध के शिष्य है, ऐसे भगवान बुद्ध के। तो क्यों कहा है भगवान बुद्ध ने, यह जानने की आज अपन कोशिश करेंगे इस नए साल में। नए साल की शुरुआत करते वक्त अपने को संकल्प करना है। बौद्ध व्यक्ति संकल्प से जीवन जीता है, जिंदगी जीता है।
और जो व्यक्ति बगैर संकल्प जीवन जीता है, वो बौद्ध व्यक्ति कहलाता नहीं है। तो हर साल, नए साल में, हर दिन में संकल्प के साथ जीवन जीना है, उस व्यक्ति को ही बुद्ध कहते हैं, बौद्ध व्यक्ति कहते हैं। तो मैंने खुद संकल्प किया है, हर दिन आठ ध्यान साधना करना है। सुबह साढ़े तीन बजे नींद से उठता हूँ और पूरा ये संकल्प कंप्लीट करता हूँ सुबह के साढ़े नौ बजे तक। तो ये संकल्प के साथ जीवन जीना उस व्यक्ति को ही बौद्ध व्यक्ति कहते हैं। ढाई हज़ार साल पहले बोधि वृक्ष के नीचे बुद्ध ने संबोधि प्राप्त की, संबोधि का अनुभव लिया। उस अनुभूति से ही ये बौद्ध धर्म हमें या पूरे जगत को प्राप्त हो गया है। तो बुद्ध ये शब्द है, वह एक उपाधि है। इस शब्द का अर्थ है जो जानता है, वह जो जागृत है, उसे ही बुद्ध कहते हैं। जो जाग गया है, क्योंकि उन्होंने सत्य को जाना है या उसका साक्षात्कार किया है, उसे बुद्ध कहते हैं। यानी बुद्ध, यानी सत्य को जाना ही नहीं है तो सत्य का साक्षात्कार किया है, उसे बुद्ध कहते हैं। तो सिद्धार्थ का गोत्र का नाम गौतम था, उसके पिताजी शुद्धोधन राजा थे। और जब उनका जन्म हुआ था सिद्धार्थ का, तब असित मुनि ने उसकी भविष्यवाणी कहलाई थी। उन्होंने कहा था, यदि संसार में रहा तो बहुत बड़ा सम्राट बन जाएगा और संसार में यदि नहीं रहा तो वो सम्यक संबुद्ध बन जाएगा। तो राजा शुद्धोधन को ऐसा लगता था कि वो महान सम्राट बनना चाहिए, तो इसीलिए उन्होंने बचपन से ही सिद्धार्थ को रहने के लिए तीन महल बनाए थे।
यानी विंटर सीजन में रहने के लिए एक महल, समर सीजन में रहने के लिए एक महल, समर सीजन में रहने के लिए एक महल और रेनी सीजन में रहने के लिए एक महल। ऐसे तीन महल उनको रहने के लिए बनाए थे। और ऐसी तीन महल में सिद्धार्थ रहता था बचपन से ही। समूचे जगत से अलग उनको रखने की कोशिश की थी, क्योंकि वो यानी सम्यक यानी सम्राट बन सके। इसीलिए ये सब अरेंजमेंट राजा शुद्धोधन ने की थी। और बचपन से ही वो किसी कॉलेज और स्कूल में नहीं गए थे गौतम, सिद्धार्थ। तो उन्होंने युद्ध कला में पारंगत थे वो। ऐसी युद्ध की कला उन्होंने प्राप्त की थी। लेकिन सिद्धार्थ बचपन से ही भीतर ही भीतर बड़ा बड़ा असंतोष महसूस कर रहे थे। अपने चित्त के अंदर असंतोष महसूस कर रहे थे। एक दिन सुबह के बड़े ही सुंदर आह्लाददायक वातावरण में सिद्धार्थ ने रथ में बैठकर बाहर घूमने की इच्छा महसूस की। तो उसने ये बात उसके सारथी को कहा, उसके सारथी को कहा। तो सारथी ने बहुत ही रथ सजा लिया और रथ से उस शहर से, कपिलवस्तु शहर से जा रहे थे। तो जाते वक्त उनको एक सिद्धार्थ को एक बूढ़ा आदमी दिखा। तो इसके पहले यानी शायद ही उन्होंने ऐसा बूढ़ा आदमी देखा नहीं था। वो पहले बार देखा उन्होंने तो उनको अचरज लगा लगा सिद्धार्थ को। तो उन्होंने सारथी को पूछा, इस धरती पर यह कौन है?
तो सारथी ने कहा, ये बूढ़ा व्यक्ति है और हर एक व्यक्ति को ये बुढ़ापा आ जाता है, युवा अवस्था और बाद में ये बुढ़ापा अवस्था हर व्यक्ति को आ सकती है। तो सिद्धार्थ ने सारथी को पूछा, क्या मुझे भी बुढ़ापा आ जाएगा? तो सारथी कहता है, हाँ, आपको भी बुढ़ापा आ सकता है। तो सिद्धार्थ कहता है, इस तरह से अगर नष्ट ही होना है तो फिर किस काम की यह जवानी, यह उत्साह, यह ताकत? फिर बड़े उदास हो गए वो और उदास मन से वो अपनी महल की तरफ लौट गए। फिर और दूसरे दिन वो रथ में बैठकर जा रहे थे, तो उस वक्त उनको एक रोगी देखा। तो उसको देखने के बाद भी सिद्धार्थ को बहुत ही अचरज लगा और उन्होंने पूछा, ये कौन है? तो सारथी कहता है, एक रोगी है। और सिद्धार्थ कहता है, क्या मुझे भी ये ऐसी पीड़ा आ सकती है? तो सारथी कहता है, हाँ, हर व्यक्ति को, यानी ये रोगी अवस्था, ये पीड़ा अवस्था हर व्यक्ति को आ सकती है। तो सिद्धार्थ को लगा, यदि ऐसा जीवन है तो वो जीवन किस काम का, और बहुत ही असंतुष्ट हो गए। और सारथी को कहा, वापस चलिए। और फिर वो वापस आ गए अपने राजमहल में और चित्त के भीतर ही भीतर सोचने लगे, यह कैसी जिंदगी है, ये किसने बनाई है ज़िंदगी मानव की? इसके लिए कौन जवाबदार है? क्या इसी तरह ही ज़िंदगी जीना है कि जिसमें बुढ़ापा आ सकता है, रोग आ सकता है, रोगी बन सकते हैं? तो इस प्रकार की ज़िंदगी क्या काम? ऐसा प्रश्न उसके चित्त में बार बार आने लगा। फिर और एक दिन रथ में बैठकर जा रहे थे तो उनको एक प्रेत दिखा, एक मुर्दा आदमी जो चार व्यक्ति के कंधे पर बैठकर शमशान की तरफ़ उसको लेके जा रहे थे। तो सिद्धार्थ ने पूछा, ये क्या है? तो सारथी कहता है, ये व्यक्ति मुर्दा व्यक्ति है, उसको मृत्यु आ गया है और उसको शमशान की तरफ़ जलाने के लिए लेके जा रहे हैं। तो सिद्धार्थ कहते हैं, क्या मुझे भी मृत्यु आएगा? तो सारथी कहते हैं, हाँ, आपको भी मृत्यु आ सकता है। तो सिद्धार्थ के मन में ये प्रश्न उपस्थित हो गया, यानी व्यक्ति के जीवन में बुढ़ापा आना, रोगग्रस्त होना, पीड़ा आ जाना और बाद में मृत्यु आ जाना, इसके लिए कौन जवाबदार है? इसका तलाश करना चाहिए, इसका संशोधन करना चाहिए। इसके लिए कौन जवाबदार? क्या ईश्वर जवाबदार है? कौन जवाबदार है? ऐसा वो प्रश्न पूछते रहते हैं खुद को ही। फिर बाद में और एक दिन ऐसे ही रथ में बैठकर जा रहे थे तो उनको एक संन्यासी दिखा। वो संन्यासी बहुत ही प्रसन्न चित्त था और उसके हाथ में एक भिक्षा पात्र था और सड़क के किनारे किनारे से धीरे धीरे स्मृति पूर्वक वो चल रहा था। तो सिद्धार्थ के चित्त में ये बात आ गई कि ये व्यक्ति बहुत ही उत्साही है, बहुत ही प्रसन्न है।
क्यों ना मैं इसके जैसा जीवन जीने का मैंने संकल्प करना चाहिए। ऐसा विचार सिद्धार्थ के मन में आ और फिर ये उन्होंने परिवर्जक बनने का तय कर लिया, संकल्प कर लिया। और एक दिन पूर्णिमा की रात्र में उन्होंने परिवारजक बनकर उस राजमहल का उन्होंने त्याग कर लिया। उसको महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। ऐसा गृहत्याग किया उन्होंने कि जगत में अब तक किसी ने भी किया नहीं है, या तो भविष्य काल में कोई कर सकेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि अब तक ढाई हजार साल में तो किसी ने किया नहीं है ना। तो ये परिवर्जक बनने का उन्होंने संकल्प कर लिया। और भगवान बुद्ध के काल में ढाई हजार साल पहले सत्य की खोज में लोग जाते थे, और वैसा ही उन्होंने भी संकल्प कर लिया, सत्य क्या है जीवन का, वो खोजने का उन्होंने संकल्प कर लिया और गृहत्याग करके चले गए। वो सारथी के साथ कुछ नदी के किनारे तक गए और वहां जाने के बाद उन्होंने पूरे अपना भिक्षु का वस्त्र धारण किया, अपने बाल काट दिए, सब आभूषण वगैरह लोट दिए और आगे जाने लगे। तो छह वर्ष तक बहुत ही कठिन ऐसा उन्होंने ध्यान साधना की। और ऐसा कहते हैं ते झाइनो साततिका नीच दड़हम परका हुसंती धीरा निब्बान योगक्षेम अनुतरो। सात से ध्यान साधना करते रहे। ऐसा कहते हैं वो जो निरंतर ध्यान साधना करते हैं वो मानव बहुत ही पराक्रमी होते हैं और वह वही व्यक्ति बुद्धत्व प्राप्त कर सकता है।
तो भृगु ऋषि के आश्रम में जाने के बाद बहुत ही थोड़े दिन में, थोड़े माह में उन्होंने वो सब उनकी शिक्षा प्राप्त कर ली। फिर वो गुरु कहता है, यहाँ पे ठहरो हमारे आश्रम में और आप भी गुरु और मैं भी गुरु, दोनों मिलकर शिष्यों को पढ़ाएँगे। तो सिद्धार्थ ने मन में सोच लिया कि मेरे मन में तो समाधान प्राप्त नहीं हो गया है, ये ज्ञान कैसा है, अधूरा है। फिर आगे जाने का संकल्प कर लिया, वहाँ पे ठहरे नहीं। यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो गुरु बनने का उनको जो अवसर दिया जाता था वो उन्होंने त्याग कर लिया। यानी जो ग्रीडीनेस है, लोभी अवस्था, आसक्ति की अवस्था, मान सम्मान की अवस्था, उसको उन्होंने त्याग दिया है। ये जिंदगी का पहला मोड़ है वहाँ पर, यानी पहला महाभिनिष्क्रमण और ये दूसरा, दूसरा जो आसक्ति थी उनके चित्त में, गुरु का पद मिलने लगा, वो भी उसने, उन्होंने त्याग कर लिया। बाद में उद्दक रामपुत्र के आश्रम में गए, अलार कालाम के आश्रम में गए, और वहाँ उन्होंने भी उनको उनके आश्रम में रहने का विनती की, लेकिन वो भी उन्होंने त्याग कर लिया। यानी आसक्ति से परे हो गए और बाद में आत्मपीड़न का रास्ता उन्होंने अपनाने का ठहरा लिया, आत्मपीड़न का। तो इतनी कड़क उतना उनकी आत्मपीड़न की अवस्था थी कि ऐसा कहते हैं कि जगत में किसी ने भी इस प्रकार की आत्मपीड़ा की अवस्था नहीं की होगी। लेकिन इतना सब होने के बाद भी उनके चित्त में ये जो विकार थे, काम विकार है, षड रिपु है, वो लेकिन और जैसे कि तैसे थे। तो इस जगत पे, जगत को उन्होंने सिद्ध करके बताने का था कि ये जो आत्मपीड़न का मार्ग भी कैसा है, इससे भी कोई प्राप्ति नहीं हो सकती। इस जगत में जो भी ऋषि मुनि हैं, जो आत्मज्ञानी समझते हैं, प्रज्ञावान समझते हैं, लेकिन वो सब असत्य है। समाज के और या तो दुनिया के लोगों को असत्य मार्ग बताने का वो कोशिश करते हैं। लेकिन सिद्धार्थ ने साक्षात्कार कर लिया। इतना महान महाभिनिष ये आत्मपीड़न करने के बाद भी उनको कुछ भी, कोई भी, कुछ भी प्राप्ति नहीं हो गई। तो वो मार्ग भी उन्होंने छोड़ने का संकल्प कर लिया और फिर बाद में भोजन कर लिया उन्होंने। और आगे जाकर बौद्ध गया में वो बोधि वृक्ष के नीचे बैठ गए और वहाँ जाने के बाद उन्होंने ऐसा संकल्प कर लिया कि चाहे मेरा मांस गल जाए, रक्त वाहिनियाँ जम जाए, लेकिन मैं संबोधि प्राप्त किए बिना इस जगह से हटूँगा नहीं। ऐसा संकल्प उन्होंने कर लिया। तो सात सप्ताह के बाद उन्होंने ज्ञान प्राप्त हो गया, बुद्धत्व प्राप्त हो गया। तो ये जो बुद्धत्व की अवस्था है, तो प्राप्त होने के बाद उन्होंने सोच लिया कि हमारे साथ जो भी मित्र थे, पाँच परिवारजक थे, क्यों न उनको ये धम्म का उपदेश दिया जाए। तो ये संकल्प करने के बाद बुद्ध गया से सारनाथ की ओर जाने लगे। तो जब जा रहे थे तो रास्ते में उनको एक ब्राह्मण मिला, उसका नाम द्रोण था और वो शारीरिक चिन्हों के शास्त्र में पारंगत था। जब सिद्धार्थ तथागत जा रहे थे सम्यक संबुद्ध, तो उनके पाँव के निशान देखते देखते उनके पीछे पीछे चला चला है वो द्रोण नाम का ब्राह्मण और उनके नजदीक जाकर उनको पूछने लगा कि आप कौन हैं, क्या आप यक्ष हैं? तो यक्ष यानी बड़ी ही डरावनी किंतु आकर्षक चेतना जंगलों में वास करती है, उसको यक्ष कहते हैं।
तो तथागत कहते हैं, मैं यक्ष नहीं हूँ। तो दूसरा प्रश्न पूछता है, क्या आप गंधर्व हैं? तो गंधर्व यानी आकाशीय संगीतज्ञ किसी देवदूत की तरह सुंदर गायक होता है, उसको गंधर्व कहते हैं। तो क्या आप गंधर्व हैं? तो तथागत कहते हैं, मैं गंधर्व नहीं हूँ। तो तीसरा प्रश्न पूछता है, क्या आप देव हैं? तो इस प्रश्न का भी उत्तर भगवान बुद्ध ने दिया, मैं देव नहीं हूँ। और चौथा प्रश्न पूछा, क्या आप मनुष्य हैं? तथागत ने कहा, मैं मनुष्य भी नहीं हूँ। तो अभी लेकिन द्रोण नामक के उस ब्राह्मण के मन में बहुत ही विचार आ गया, फिर यह है कौन? द्रोण नहीं है। द्रोण कहता है कि ये तो यक्ष भी नहीं है और गंधर्व भी नहीं है, देव भी नहीं है, मनुष्य भी नहीं है, तो फिर बहुत ही अचरज हो गया। तो भगवान बुद्ध तथागत उसको जवाब देते हैं, मैं बुद्ध हूँ, सभी संस्कारों को मैंने तोड़ा है, इसलिए मैं एक बुद्ध हूँ। उनका शरीर भले ही मनुष्य के रूप में था, किंतु असंस्कारिक चेतना की अवस्था प्राप्त कर चुके थे। बुद्ध अर्थात असंस्कारित मन का अवतार है। लोग बुद्ध की पूजा करते हैं, यानी इसका मतलब क्यों करते हैं पूजा? क्योंकि उन्होंने जो बुद्धत्व प्राप्त किया है उसका आदर करने के लिए पूजा करते हैं और उनके जैसा ही बुद्धत्व की अवस्था प्राप्त करने के लिए बुद्ध की पूजा करते हैं। हम सब में ये बुद्ध के सुप्त रूप है, लेकिन सुप्त स्थिति में हम सब में हम सब बुद्ध बन सकते हैं, लेकिन ये जो सुप्त सद्गुण है, मैत्री, करुणा, मुदिता या उपेक्षा या प्रज्ञा, ये जो भाव है इसका विकास करना है। तो सिद्धा सिद्धार्थ को ये जो संबोधि प्राप्त थी, तो उनको छह प्रकार का ज्ञान प्राप्त हो गया था। उसको अभिज्ञा कहते हैं। अभि यानी श्रेष्ठ, ज्ञा यानी ज्ञान, श्रेष्ठ ज्ञान उनको प्राप्त हो गया था। तो उनको पहला ज्ञान प्राप्त हो गया था, दिव्य दृष्टि प्राप्त हो गई थी। दूसरा दिव्य स्रोत, तीसरा परचित ज्ञान, चौथा पूर्व निवासानुस्मृति, और पांचवा है जन्म मृत्यु का ज्ञान और छठा है आश्रव श्रेय ज्ञान। तो ये दिव्य दृष्टि यानी एक जगह पर बैठकर पूरे ब्रह्मांड का वो चार ब्रह्म विहार की अवस्था में पूरे समूचे ब्रह्मांड का वो विहार करते थे, उसको दिव्य दृष्टि कहते हैं। दिव्य स्रोत यानी देव और मनुष्य के नजदीक से और बहुत अंतर से ही उनका आवाज वो सुनते थे, उनके शब्द उनके कान पर सुनते थे, उसको दिव्य स्रोत कहते हैं। परचित्त ज्ञान, हर व्यक्ति के चित्त में चित्त की अवस्था वो जानते सकते। लोगों के चित्त में कौन से विचार है, कुशल विचार है कि अकुशल विचार है, इसका उनको ज्ञान प्राप्त हो गया था। और चौथा दो ज्ञान प्राप्त हो गया था पूर्व निवासानुस्मृति, यानी पूर्व जन्म का ज्ञान प्राप्त हो गया था। पूर्व जन्म में कौन थे, अभी के जन्म में कौन है, या भविष्य काल में कौन सा जन्म उनको प्राप्त होने वाला है, इसका ज्ञान उनको प्राप्त हो गया था। और पांचवा जो ज्ञान, जन्म मृत्यु का ज्ञान, यानी जन्म कैसा हो गया है, उत्पन्न कैसा हो गया है और मृत्यु कब होने वाला है, हर व्यक्ति के इस पृथ्वी पर मानव के नहीं तो सजीवों का भी जन्म और मृत्यु का ज्ञान उनको प्राप्त हो गया। और छठा ज्ञान है आश्रव श्रय ज्ञान, यानी कामासव, भवासव और अविद्याश्रव, ये आश्रव श्रय का ज्ञान भी उनको प्राप्त हो गया था। और ऐसा कहते हैं अनेक जाति संसार संताविद अनिभिस गहकारक गवेशंति दुख जाति पुनः पुनः गहकारक दिटोशी पुनः गेहन काशी सब्बाते फासुका भग्गा गहकुट विसंगित विसंगार के चित्त तनान खय मजगा। यानी इस जी, जी, जीवन में, इस जगत में पुनः पुनः जन्म लेना ये बहुत दुखकारक है। और ये दुख लेने का कारण है तृष्णा है। उस तृष्णा को हर जन्म में तलाश करके आ गए थे भगवान सिद्धार्थ, और लेकिन उसका तलाश नहीं हो रहा था। लेकिन अभी उन्होंने क्या किया है, उसका तलाश किया, संशोधन किया, और वो उसको कहते हैं मार को अभी तू मेरे लिए घर नहीं बना सकता है क्योंकि तेरी श्रृंखला सब तहस महस हो चुकी है और मैं असंस्कार रहित हो गया हूं, और इसीलिए अभी मुझे पुनः पुनः जन्म लेने की जरूरत नहीं है। तो, तो मेरे प्यारे भाई और बहनों, इतना महान ये बौद्ध धर्म भगवान बुद्ध ने खुद साक्षात्कार करके अपने को दिया है। तो इसलिए इस नए साल के दिन अपने को संकल्प करके यानी बुद्ध धर्म अपने जीवन में अपना के और बुद्धत्व की श्रेष्ठतम अवस्था, लोकोत्तर अवस्था प्राप्त करने का संकल्प करना है और उस राह पर चलकर चाहे उतना प्रयास कर श्रोतापन अवस्था, स्कृतागामी, अनागामी और अरहंत अवस्था प्राप्त करने के लिए आज के दिन अपने को सम्यक संकल्प करना है। और ये सुवर्ण संधि अपने को प्रज्ञा रश्मि बोधि प्रकाश जी ने दी है, तो इसका बहुत बहुत लाभ उठाना है और बुद्धत्व के राह पर आगे बढ़ना है। तो मैं यहाँ पे ठहरता हूँ। सभी को जय भीम, नमो Buddha.